अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग भी खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ whitening powder और bleaching powder के बारे में डिस्कस करूँगी। ये दोनों एक ही हैं या दोनों में डिफरेंस है? बाज़ लोगों को कन्फ्यूजन होती है कि ये दोनों एक ही चीज़ है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। और ये whitening powder है और ये ब्लीच पाउडर है। सबसे पहले तो हम bleaching powder के बारे में बात करेंगे। इसको एक्सीलेटर भी बोलते हैं और ये हाइड्रोजन पाउडर होता है जो हम लिक्विड फॉर्म में यूज़ करते हैं, लेकिन जब हम ब्लीच वगैरह में यूज़ करते हैं तो ये पाउडर फॉर्म में इसको यूज़ करते हैं। मेरे पास सॉफ्ट टच वालों का ब्लीच पाउडर है और एक फोर सीज़न वालों का है। यहाँ पे लिखा हुआ है four season professional care 2 in 1 accelerator। Accelerator भी यही होता है, यानी कि ये भी हाइड्रोजन ही होता है। ये दोनों का सेम ही काम है और ये दोनों सेम चीज़ें हैं। जो bleaching powder होता है ये अकेला काम नहीं करता, हमें इसके साथ 20 वॉल्यूम या 10 वॉल्यूम लगाना पड़ता है। ये मेरे पास क्यूने का 20 वॉल्यूम है। 20 वॉल्यूम इसके बगैर कुछ नहीं है और जो bleaching powder है वो 20 वॉल्यूम के बगैर कुछ भी नहीं है। इनको हम ब्लीच भी बोलते हैं और इनको हम स्किन पॉलिश भी बोलते हैं। ये दोनों एक दूसरे के बगैर कुछ भी नहीं है। मेरे पास पार्लर पैकिंग में मौजूद हैं। बेसिकली जो bleaching powder या इसको स्किन पॉलिश भी हम बोलते हैं, या मतलब जो ब्लीच होती है उसका बेसिकली जो काम होता है वो ये होता है कि जो हमारी स्किन के बाल होते हैं, जो नेचुरली बाल होते हैं, उनको ये ब्राउन करता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन नीट और क्लीन लगने लग जाती है और स्किन पर एक ग्लोसी आ जाती है। अब हम बात करेंगे whitening powder के बारे में। ये अकेला ही काम करता है। ये बात करेंगे whitening powder के बारे में, तो ये अकेला ही काम करता है। ये फेशियल में भी यूज़ होता है, यानी कि जो हम ये स्किन पॉलिश या हम इन दोनों को मिलाकर ब्लीच बना रहे हैं तो इसमें भी इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर लें तो आपका जो फेशियल का या स्किन पॉलिश का जो रिज़ल्ट है वो दुगना हो जाता है, क्योंकि ये वाइटनिंग एजेंट से तैयार किया जाता है। और जब हम ब्लीच वगैरह करते हैं, यानी कि जब हम इन दोनों को मिलाकर ब्लीच बनाते हैं या स्किन पॉलिश बनाते हैं, इसको इसलिए इसमें ऐड करते हैं, एक तो हमारा कलर फेयर हो जाता है क्योंकि इसका रिजल्ट दुगना हो जाता है, और दूसरी बात ये होती है कि जो हमारी स्किन पर ईचिंग वगैरह होती है, यानी कि ब्लीच के बाद जो रेडनेस आ जाती है या जलन वगैरह होती है, ये उसको कम करता है और उसको ख़त्म करने में ये मदद देता है। इसके काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं। जितनी भी आजकल वाइटनिंग क्रीम है या वाइटनिंग लोशन वगैरह आ रहे हैं, उनमें सब में ये यूज़ होता है और ये अकेला ही काम करता है। whitening powder बिल्कुल भी bleaching powder नहीं है, ये वाइटनिंग इफेक्ट देता है हमारी स्किन को। ये प्रोफेशनल पार्लर में, यानी कि तकरीबन आजकल तो सब पार्लर में लाजमी यूज़ होता है, क्योंकि इसके बगैर स्किन पॉलिश या ब्लीच वगैरह का रिज़ल्ट दुगना हो जाता है, इसलिए इसको इसमें डाला जाता है। इनमें दोनों चीज़ें सॉफ्ट टच ब्रांड की हैं और उनकी कीमतें भी काफ़ी ज़्यादा मुनासिब भी है, आपको और ब्रांड में भी ये मिल जाता है।
आप लोग किसी भी ब्रांड की ब्लीच या स्किन पॉलिश वगैरह यूज़ करते हैं अपने फेस पर तो उसमें whitening powder लाजमी ऐड किया करें, क्योंकि ये तो एक फेयर लुक देता है और दूसरा ये है कि ये जो इचिंग वगैरह होती है स्किन पर या मतलब जलन वगैरह होती है उसको भी कंट्रोल करता है और स्किन को भी वाइट करता है।
ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों को ब्लीच पाउडर और whitening powder दोनों का डिफरेंस बताया है। मेरी नई नई वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, लाइक भी किया करें और शेयर भी किया करें। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।